जैन साथियों, मैं विशाल एक बार फिर से स्वागत करता हूं सभी का EXAM HARRIER पर। आई होप आप अच्छे होंगे। डेट आज की है 21 अक्टूबर 2024। 21 अक्टूबर 2024 को Current Affairs में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, आप लोग बहुत ज्यादा मेरे पास एक कमेंट कर रहे हो, वो कमेंट कर रहे हो, जब नौमी थी तब कुछ क्वेश्चंस आपके छूट गए थे जो 3 दिन के थे और मैंने उनको खैर इग्नोर कर दिया था। लेकिन आप लोगों की बहुत ज्यादा इंस्टाग्राम पे तो कमेंट ले लो, टेलीग्राम पर तो कमेंट ले लो, हर जगह आप लोगों की एक कॉमन कमेंट थी, सर 7 से लेके 13 तारीख तक, 9 से लेके 13 तारीख तक की जो Current Affairs छूट गई है वो आप हम लोगों को कब कवर करवाओगे, अगर आपको याद हो तो। ठीक है, बहुत ज्यादा कमेंट आए हैं। तो सबसे पहले आज जो डेट है, कल आप लोग, कल संडे था 20 तारीख को, और कल आप लोगों ने मेरे साथ जो सेशन कवर किया वो था आपका weekly current affairs का, सुबह मॉर्निंग में 5 AM पर, बोलो हाँ कवर किया था। और आज आप लोग मेरे साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन फिर से कवर करने वाले हो, सिर्फ आज के लिए। रही बात आज की Current Affairs की मंडे की, तो बेटा शाम को जो क्लास आप लोग लोग लोगे 5 PM पर, वहां पर मैं कॉमन क्वेश्चंस आपको करवा दूंगा, ताकि थोड़ा सा देखो आप लोग मेरे साथ रेगुलर हो और रेगुलर में कुछ सेशंस या कुछ क्वेश्चंस आगे पीछे हो गए, सारे आपको अगर कवर करवा दिए जाते हैं, इसमें किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो एज अ वीकली सोचकर आप लोग मेरे साथ वहां से 7 से लेकर 13 तारीख तक के अपकमिंग और मिक्सअप क्वेश्चंस को कवर कर लो। साथ ही में इसी में स्ट्रेटेजी के, के और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो पूरा का पूरा सेशन आप लोग मेरे साथ कवर करोगे, कुछ भी आप लोगों को छोड़ना नहीं है। स्पेशल है 21 अक्टूबर के लिए, टेलीग्राम पर क्विज भी आपको मिलेंगे प्रॉपर तरीके से, बाकी सारा डाटा आपको मिलेगा। तो क्लास पूरी शिद्दत से लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं। चलिए 21 अक्टूबर क्लास की पीडीएफ EXAM HARRIER टेलीग्राम चैनल पर। कोई पर्सनल इश्यूज होते हैं तो आप मुझे दोस्तों फॉलो कर सकते हो, विशाल दुबे 0102, ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। एक प्रॉब्लम आपको और दूर हो गई होगी, आज 21 तारीख है, कल 20 तारीख को फॉर्म पड़ना बंद हो चुके हैं NTPC के, लेकिन ग्रेजुएट लेवल के, अंडर ग्रेजुएट लेवल की डेट अभी भी बाकी है। You can continue. So start करते हैं आज के सेशन को, चलते हैं। जय हो सरस्वती माता की। चलिए आज के पहले क्वेश्चन से दोस्तों आपका शुभारंभ कुछ इस प्रकार से होता है। हाल ही में किस दिन संपूर्ण विश्व में कपास की गुणवत्ता तथा उत्पादन के लिए विश्व कप दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है? वैसे यहाँ पर देखा जाए दोस्तों तो विश्व कप नहीं होगा, वर्ल्ड कप डे नहीं मनाया जाता है, वर्ल्ड कॉटन डे यहाँ पर लिखा होगा। क्या लिखा होगा? वर्ल्ड कॉटन डे, जब कपास की बात हो रही है। स्ट्रेटेजी की मैंने आपको पढ़ाई थी 17 या 18 तारीख की क्लास शाम को देखना, मैंने आपको कपास के उत्पादन के बारे में डिटेल में पढ़ाया था। कोई क्वेश्चन था कपास से रिलेटेड, इसलिए डन।
तो क्वेश्चन है, कपास दिवस प्रत्येक वर्ष हम लोग कब मनाते हैं? दोस्तों तीन तारीख को मनाते हैं, पांच तारीख को मनाते हैं, नहीं, सात अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष हम लोग कपास दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। क्या आपको पता है कपास दिवस पहली बार कब मनाया गया था? कपास दिवस पहली बार दोस्तों हम लोगों ने सब पढ़ चुके हैं, फटाफट से निपटाओ। सात अक्टूबर 2019 को हम लोगों ने कपास दिवस पहली बार सेलिब्रेट किया था। किसके माध्यम से किया था? फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से, क्योंकि फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना खुद 16 अक्टूबर 1945 को दोस्तों क्यूबिक में कर दी जाती है। पेपर में अगर आपसे मुख्यालय पूछ दिया जाए, क्यूबिक कनाडा नहीं, इसका मुख्यालय आपको रोम बेटा इटली में देखने के लिए, रोम इटली में आपको इसका मुख्यालय देखने के लिए मिलता है। और डायरेक्टर जनरल जो हाल ही में नए बने हैं उनका नाम आपको पता ही होगा, क्यू डोंगयू, उनका नाम आपको पता होगा दोस्तों, क्यू डोंगयू उनका नाम है, जो नए महानिदेशक बने हैं यहाँ पर। क्या सर इस वर्ष की कोई थीम थी? इंपॉर्टेंट है तो डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। इसकी थीम थी दोस्तों कॉटन फॉर, इसकी थीम थी cotton for good. Cotton for good जो है ये दोस्तों वर्ष 2024 में आपको ध्यान रखनी है, थीम आपकी बन जाती है। एक क्वेश्चन कॉमन यहाँ पर आपका पूछेगा कि भारत के टॉप फाइव स्टेट उत्पादन, बेसिक क्वेश्चन है स्टैटिक का। अगले क्वेश्चन में पढ़िए, हाल ही में पीएम मोदी ने किस शहर में कौटिल्य आर्थिक सम्मेलन के तीसरे संस्करण का शुभारंभ किया था? किया किसने था? मोदी जी ने किया था। कॉन्फ्रेंस पेपर में भर भर के आती है, तो मुझे बताओ नाम था इसका कौटिल्य आर्थिक सम्मेलन। In which city did PM PM Modi participate in the third edition of Kautilya economic conference? Option आपके पास में अवेलेबल है, दिल्ली में किया था, मुंबई में किया था, कोलकाता में किया था, या फिर आपके हैदराबाद में किया था। बेटा कौटिल्य, चाणक्य, दिमाग जानते हो, और इन्हीं के बेस पर इकोनॉमी में ग्रोथ करना, ऐसा इसका मुद्दा है। इस बेस पर आपको दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई आप लोग हटा दोगे। आंसर याद रखना दोस्तों, Delhi is the correct answer हो जाएगा। सर जी ये कब से कब तक स्टार्ट किया था? चार चार तार चार तारीख से आठ अक्टूबर, चार तारीख से आठ अक्टूबर 2024 में स्टार्ट किया गया था। क्या अगर आपके पेपर में आ जाए सर इसका पहला संस्करण कब हुआ था, क्योंकि अभी आप बता रहे हो तीसरा है। बेटा कोविड नाइन्टीन के बाद सब कुछ बर्बाद हो गया था, आर्थिक स्थिति बहुत ज्यादा टूट चुकी थी। कोविड नाइन्टीन से उभरने के लिए वर्ष 2021 में इसका शुभारंभ बेटा कर दिया गया था, फर्स्ट एडिशन का। दिमाग से रिलेटेड है, कुछ ऐसा करो जिससे इकोनॉमी बरकरार रहे, उस बेस पर है, और हम लोग सक्सेसफुल भी हुए हैं। हाल ही में भारत के ने किस देश के साथ क्रिटिकल मिनरल्स की सप्लाई चेन के लिए एक नए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर कर दिए? क्वेश्चन पढ़िए, with which country has India signed a new memorandum of understanding for a supply chain for critical mines? किसके लिए? सेमीकंडक्टर के लिए। ये सब कुछ रिलेटेड होता है लगभग में सेमीकंडक्टर के लिए, क्योंकि सेमीकंडक्टर के लिए भारत ने दोस्तों अमेरिका के साथ में, जापान के साथ में भी समझौते ज्ञापन, ऑस्ट्रेलिया के साथ में भी किया है। इस बेस पर क्रिटिकल जो मिनरल्स हैं इसके लिए जो समझौता हुआ है चीन के साथ, जापान के साथ ना होकर, ये दोस्तों एग्रीमेंट हमारे भारत ने अमेरिका के साथ में कर दिया है। विभिन्न प्रकार के यहाँ पर आपके क्रिटिकल जो मिनरल्स होते हैं, जिसमें सेमीकंडक्टर पॉलिसी को बहुत ज्यादा गति मिल सके, इनका दोस्तों प्रभाव यहाँ पर आपके लिए पड़ेगा। समझ गए? चलिए, तो आंसर जो हमारा था वो दोस्तों अमेरिका था। भारत ने रेयर मिनरल्स के लिए अमेरिका के साथ में हस्ताक्षर किए थे। हाल ही में केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह, जो हमारे गृह मंत्री केंद्रीय अमित शाह ने किस राज्य में हाईटेक पुलिस मुख्यालय का उद्घाटन किया? Union home and cooperation minister Amit Shah inaugurated a high tech police headquarter in which state? इसका शुभारंभ दोस्तों गुजरात के अंदर किया गया है, कर्नाटक के अंदर, उत्तराखंड के अंदर या फिर दोस्तों उत्तर प्रदेश के अंदर? नहीं दोस्तों, याद रखना 140 करोड़ रुपए के माध्यम से एक हाई टेक तथा दोस्तों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डिजिटलता के आधारित पर इसका शुभारंभ गुजरात के अंदर किया गया था। हाल ही में किस देश में 200 साल के इतिहास में पहली बार महिला सीनबान मैक्सिको को राष्ट्रपति बनाया गया है? बेटा इनका नाम है सीनबान मैक्सिको। छोटा सा क्वेश्चन है और थोड़ा सा गड़बड़ भी हो गया यहाँ पर। सीनबान जो है उनको मैक्सिको का ही बनाया गया, ऑप्शन में क्वेश्चन में मैक्सिको नहीं होगा, सीनबान ही इनका नाम है सिर्फ, तो नाम याद रखना दोस्तों। मैक्सिको की नई और पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? मैक्सिको कोई नॉर्मल छोटा मोटा देश नहीं है दोस्तों, डिजिटल सिटी है मैक्सिको। मैक्सिको नॉर्मल देश नहीं है, एक बेटा डिजिटल देश है। ये वो आपका है जो दोस्तों आपके नॉर्थ अमेरिका में आपको देखने के लिए मिलता है। ये वो देश है जिसकी आपको कैपिटल तथा लार्जेस्ट सिटी मिलेगी, तो मैक्सिको सिटी को हम लोग दोस्तों इसकी लार्जेस्ट सिटी और कैपिटल के नाम से जानते हैं। प्रेसिडेंट के बारे में आपको पता है और एक बेसिक क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछ देगा, करेंसी को हम लोग किस नाम से जानते हैं? यहाँ करेंसी को हम लोग दोस्तों मैक्सिकन मैक्सिकन या करेंसी को हम लोग मैक्सिकन पीसो के नाम से, मैक्सिकन पीसो के नाम से जानते हैं।
अगला क्वेश्चन था सर, हाल ही में किस शहर को भारत अंतरराष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 के लिए चुना गया है? भारत का ऐसा कौन सा शहर है जो भारत अंतरराष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 में जो होगा उसको दोस्तों होस्ट करेगा? ये कब से कब तक किया जाएगा साथियों? ये आपके 30 नवंबर से स्टार्ट होगा, ये आपके 4 दिसंबर नेवी डे 2024 तक दोस्तों जाएगा। 4 दिसंबर को दिवस मनाते हैं, तो 30 नवंबर से 4 दिसंबर तक दोस्तों ये आपका जाने वाला है। इसको होस्ट कौन करेगा? मुंबई करेगा, चेन्नई करेगा? नहीं दोस्तों, इसको आपका गुवाहाटी के द्वारा होस्ट किया जाएगा। काफी अच्छा क्वेश्चन है। अगर पेपर में आ जाए सर जी इसको आप पहली बार शुभारंभ कब किया गया था? इसका ये 10वां एडिशन होगा। इसका प्रथम जो एडिशन है 2015 में किया गया था और प्रथम एडिशन 2015 में किस स्थान पर किया गया था? प्रथम एडिशन बेटा हमारे भारत में नई दिल्ली में किया गया था। सर हाल ही में यूनाइटेड किंगडम तथा किस देश के बीच चागोस द्वीप समूह के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए? कोई दे, दो देश हैं, जैसे हमारे भारत के अंदर कच्छा दीपू द्वीप था जिसको इंदिरा गांधी जी ने 1975 में गिफ्ट के तौर पर दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री भंडारनायके जो श्रीलंका की थी उनको गिफ्ट कर दिया था, इसी द्वीप गिफ्ट कर दिया था। इसी बेस पर क्वेश्चन है चागोस द्वीप का, जो दो देशों के मध्य में एग्रीमेंट है। एक देश आपका यूनाइटेड किंगडम है, दूसरा देश दिए गए ऑप्शन में से दोस्तों कौन सा होगा? तो दूसरा देश आपको याद रखना ब्राजील, स्वीडन या फिर आपको मॉरिशस होगा। करेक्ट आंसर याद रखना आपका मॉरिशस होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस राज्य राज्य का सांस्कृतिक विरासत उत्पाद तीन राइस बियर वेरिएंट को जीआई टैग दे दिया गया है? सिर्फ तीन को नहीं दिया गया, कुल मिलाकर काफी दोस्तों यहाँ पर उत्पाद हैं असम के जिनको जीआई टैग दिया गया, जिसमें बियर की बात की जाए तो तीन है, इसलिए क्वेश्चन सही होगा। आंसर याद रखना दोस्तों Assam is the correct answer. वर्तमान में टोटल दोस्तों कितने जीआई टैग मिले हैं असम को रिसेंटली? बेटा टोटल 2024 में याद रखना कुल मिलाकर आपके आठ जीआई टैग हैं जो सिर्फ और सिर्फ असम राज्य को दिए गए हैं, जो सिर्फ और सिर्फ आपके असम राज्य को दिए गए। अगर रेगुलर हो गए तो आपको ये सारा का सारा डाटा दोस्तों पता होगा। अगर बाई चांस मैं आपको बता भी दूं, चलो मैं बता देता हूं ताकि आप ना भूलो। तो सबसे पहले तो दोस्तों एक है, सबसे पहले तो आपको सबसे पहले आपका बनता है बोडो। पहली जो आपकी वाइन वो है वाइन है, राइस बियर है, वो है आपकी बोडो जो, बोडो जो ज्वारन दोस्तों उसका ज्वारन उसका नाम है। ये तो आपकी पहली बियर हो गई। दूसरी बियर का नाम है मैबरा। दूसरी बियर का नाम होगा दोस्तों वह है आपकी मैबरा जो बिंडवी। और तीसरा उत्पाद है बोडो, और दोस्तों तीसरा उत्पाद है जिसको हम लोग कहेंगे बोडो जो गिसी, ये आपका तीसरा उत्पाद बन जाता है। अब यहीं पर तीन उत्पाद हो गए आपके सामने। और बेटा बाकी उत्पादों में आप लोग याद रखना बोडो जो खाद्य पदार्थ के रूप में अवेलेबल होते हैं, एक है जिसका नाम है बोडो नाफम, एक उत्पाद है दोस्तों जिसका नाम है बोडो ओंडलो, एक उत्पाद था जिसका नाम है बोडो, बोडो गोआखा। क्या नाम था? बोडो गोआखा था। ठीक है, इस प्रकार से याद रखना। ये तीनों खाद्य पदार्थ हो गए। साथ ही में दोस्तों दो ऐसे पदार्थ हैं जो साड़ी आड़ी बेसिक होती है ना, उससे रिलेटेड हैं। नाम इसका है दोस्तों, इसका नाम हो जाता है आपका बोडो नारजी। नाम क्या है दोस्तों? बोडो नारजी। एक नाम आपको याद रखना है बोडो अरुनोई। एक का नाम है बोडो अरनोई, अरनोई। ये आपके वस्त्र हो जाते हैं। तो आप इन चीजों को याद रख सकते हो। तीन बेटा ये आपकी वाइन हो गई, यानी कि कह सकते हो शराब, बियर हो गई। बेटा बोडो, नाफम, ओडलो और ग्वाखा, ये तीन खाद्य पदार्थ है, खाने वाले पदार्थ हैं। बेटा ये दो जो आपके सामने है ये वस्त्र की कैटेगरी है। किस चीज की कैटेगरी है ये दोस्तों? आपके वस्त्र की कैटेगरी है, वस्त्र की कैटेगरी है। हो गया क्वेश्चन नंबर आठ कवर। अगले क्वेश्चन में पहुंचिए। हाल ही में किस राज्य में प्रधान, और मैंने जो आपको पीडीएफ दी होगी वहां पर पूरी डिटेल होगी इमेज के साथ। हाल ही में किस राज्य में प्रधानमंत्री ने बाजरा विरासत संग्रहालय का उद्घाटन किया था? बेटा भारत के अंदर बाजरा विरासत संग्रहालय, और ये सात अक्टूबर जब मैंने पढ़ाया था तो बहुत डिटेल में अंदर जा जाकर सारे संग्रहालय पढ़ा दिए थे। तो बाजरा बाजरा विरासत जो संग्रहालय है ये कहाँ पर दोस्तों बनाया गया? तेलंगाना में, झारखंड में, उत्तराखंड में, यहाँ पर आपके महाराष्ट्र में। प्रधानमंत्री मोदी जी ने महाराष्ट्र में इसका शुभारंभ कर दिया है। हाल ही में किस आईआईटी ने भारतीय वायुसेना के साथ एआई संचालित अनुसंधान के लिए समझौता किया है? भारतीय वायु वायुसेना के साथ समझौता किया कि आपका आपके जो संस्थान है उन संस्थान को में से एक संस्थान हम लोग प्रॉपर तरीके से डिजिटल बनाएंगे और उस पर हस्ताक्षर हैं। तो बेटा किस आईआईटी ने समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए, इतना तगड़ा हस्ताक्षर? ये दोस्तों आईआईटी दिल्ली के द्वारा समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए ताकि वायुसेना को और ज्यादा ताकतवर बनाया जाए एज ए हेडक्वार्टर के रूप में, जहां पर वो स्थायी है वहां से। किस दिन प्रत्येक वर्ष डाक क्षेत्र के बारे में लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व डाक दिवस के तौर पर मनाया जाता है? पूरे दुनिया में डाक दिवस प्रत्येक वर्ष हम लोग दोस्तों नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को मनाते हैं। काफी अच्छा क्वेश्चन है। और हमारे भारत के अंदर नाम तो सुना ही होगा, किसके द्वारा डाक प्रणाली का शुभारंभ किया गया था, पिन कोड का शुभारंभ कब किया गया था, कितने अंक होते हैं, कौन सा अंक क्या दर्शाता है, ये स्टैटिक का क्वेश्चन है। और रेलवे में ऐसे क्वेश्चन मतलब रिपीट भी शर्मा जाए शब्द, इतना ज्यादा बार पूछा जाता है बस। और रही बात पढ़ाने की, रेगुलर रहिए आप। सर जी हाल ही में वेक्टर, इसीलिए मैं चाहता था कि सेशन दोबारा मैं लूं और आपने भी बहुत बढ़िया किया मेरे मुझे बार बार पंच करके कि सर नौ से लेकर तेरह अक्टूबर की करंट अफेयर कहाँ है, बहुत बढ़िया किया। हाल ही में आज की करंट अफेयर अभी करोगे लास्ट में, लेकिन पहले वो कर लो जो छूट गई है। हाल ही में विक्टर एम्ब्रोस और गिरी रुवकुन को, और नहीं भी कर पाए तो शाम को पांच पीएम पर जो क्लास लोगे वहां पे स्टार्टिंग में पढ़ा दूंगा बस। हाल ही में विक्टर एम्ब्रोस और गौरी रुवकुन को किस खोज के लिए 2024 का चिकित्सा का नोबेल दोस्तों पुरस्कार दिया गया? बताओ किसको दिया गया चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार?
चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया? ये दिया गया था जीन एडिटिंग को दिया गया था। ये सॉरी, हाल ही में विक्टर एम्ब्रोस और गौरी रुगबन को किस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार मिला है मेडिसिन का? तो बेटा ये पुरस्कार मिला है इन दोनों लोगों को M I M I R N A की खोज के लिए, जिससे लोग बहुत ज्यादा अच्छा महसूस किए जब कोविड नाइनटीन था। ये तब से रिलेटेड क्वेश्चन है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने छात्रवृत्ति के लिए छात्राओं के लिए निजुत मोइना अभियान का शुभारंभ किया? निजुत मोइना अभियान का शुभारंभ बेटा आपके असम राज्य के अंदर कर दिया गया है, जिसके तहत बच्चों को राशि दी जाएगी। राशि कितनी बेटा? पहले चरण में एक हजार रुपए दिए जाएंगे, दूसरे चरण में बारह सौ पचास रुपए दिए जाएंगे, तीसरे चरण में दोस्तों स्नातकोत्तर में पच्चीस सौ रुपए दिए जाएंगे। हाल ही में किसने शरदीय नवरात्रि के दौरान आगामी महाकुंभ 2025 के लिए वेबसाइट और ऐप लॉन्च किया है? ये दोस्तों महाकुंभ होस्ट कहां पर होगा? आपके इलाहाबाद में, प्रयागराज में। मोदी जी ने, राजनाथ सिंह ने, अमित अश्विनी वैष्णव जी नहीं दोस्तों, योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा किया गया है महाकुंभ 2025। हाल ही में बीसीसीआई ने किसे अपने भ्रष्टाचार निरोधक इकाई का नया अध्यक्ष चुना है? Who has recently been appointed by BCCI as the new chairman of its anti-corruption unit? Option Rajiv Sinha को किया है, आलोक जोशी को किया है, अभय कोहली को किया है, शरद कुमार को कर दिया है। समझिए क्वेश्चन को। हाल ही में बीसीसीआई ने किसे किसे अपनी भ्रष्टाचार निरोधक इकाई का नया अध्यक्ष चुन लिया है? यह अध्यक्ष दोस्तों राजीव सिन्हा को, आलोक जोशी को, अभय कोहली को नहीं दोस्तों, क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा शरद कुमार को चुना है। क्वेश्चन नंबर सोलह, हाल ही में किसे प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में गेल के पहले सीबीजी प्लांट का उद्घाटन कर दिया है? बेटा गेल का पहला, गेल का मतलब क्या होता है? गैस अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड, और उसका पहला सीबीजी प्लांट बेटा ओपन किया गया गुजरात में, तेलंगाना में, उत्तराखंड में नहीं। इसका शुभारंभ दोस्तों आपके दिए गए ऑप्शन में से कहीं पर नहीं किया गया। इसका शुभारंभ दिए गए ऑप्शन में से आपको याद रखना है झारखंड में किया गया। दिए गए ऑप्शन में दोस्तों आंसर कोई नहीं है। क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका Jharkhand is the correct answer हो जाएगा। तो झारखंड के अंदर गेल का पहला सीबीजी जो प्लांट था उसका इनॉग्रेशन कर दिया गया है। सर किसे, किस आईआईटी संस्थान की सहायता से पहली बार भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव आयोजित किया जा रहा है? कहां पर हो रहा है? गुवाहाटी में, तीस नवंबर से तीन नवंबर तक। जब ऐसा हो रहा है तो सोचो होस्ट कौन करेगा? तो याद रखना आईआईटी दिल्ली करेगी, आईआईटी मद्रास करेगी, आईआईटी गुवाहाटी। भैया खुद आईआईटी गुवाहाटी करेगी ना भैया, जब गुवाहाटी में इसका शुभारंभ हो रहा है तो।
हाल ही में किस शहर में राजनाथ सिंह जी ने इंडिया स्टार्टअप चैलेंज के साथ डेफ कनेक्ट 4.0 का शुभारंभ किया? बेटा 4.0 का मतलब है संस्करण चौथी बार, डेफ कनेक्ट का मतलब है डिफेंस कनेक्ट, डिफेंस के साथ कनेक्शन। तो डेफ कनेक्ट का शुभारंभ 4.0 का शुभारंभ किस स्थान पर किया गया? दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, हैदराबाद में। हैदराबाद में किया गया, कोलकाता में किया गया, चेन्नई में किया गया? नहीं दोस्तों, आप इसका शुभारंभ जो है आपके दिल्ली के अंदर कर दिया गया है। काफी अच्छा क्वेश्चन है। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश में प्रकाश मानसिंह को मुख्य न्यायाधीश के रूप में चुन लिया गया है? समझिए, हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश में प्रकाश मानसिंह जो हैं उनको नया मुख्य न्यायाधीश चुना गया, किस देश के अंदर? बेटा वो देश याद रखना नेपाल। याद है आपके NTPC, RPF, SSC, GD, MTS, steno हर पेपर में लिखा होगा कि बेटा आपके जो क्वेश्चंस पेपर बनेगा वो बेटा आपके बेस बेस जो होगा वो होगा नेबरिंग कंट्री के साथ में, पड़ोसी देशों से रिलेटेड। पढ़ना आप, हर ओपन चैलेंज है मेरा, ऐसा कोई नोटिफिकेशन दिखा दो जिस एग्जाम में जीके जिस पूछी जाती है और ये बात ना लिखी हो, समझ लो उस हर एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया आपका ये। हाल ही में किस देश में अजीत विनायक गुप्ते को विदेश मंत्रालय के भारत के नए राजदूत के रूप में चुना गया? अजीत विनायक गुप्ते भारत के नए राजदूत बने हैं किस देश के अंदर? तो याद रखना दोस्तों आपके जर्मनी के अंदर नए राजदूत बन चुके हैं। नाम क्या है इनका? अजीत विनायक गुप्ते दोस्तों इनका नाम है। और ये अभी तक कहाँ पे थे? इजिप्ट में। अब कौन इजिप्ट में? खाली है। इजिप्ट में कौन जाएगा? फिर जब करंट बनेगा तब पढ़ाऊंगा, अभी कोई नहीं है। हाल ही में हाल ही में दोस्तों I double S F junior विश्व कप विश्व शूटिंग चैंपियनशिप में पदक तालिका में कौन सा देश ऐसा है जो प्रथम स्थान पर रहा? पदक तालिका में बेटा जो प्रथम स्थान पर जो देश रहा वो हमारा इंडिया रहा है। इंडिया ने क्या यहाँ पर जीता है? इंडिया ने दोस्तों कुल मिलाकर 24 पदक जीते हैं। 24 पदकों में हमारे भारत के द्वारा 13 गोल्ड मेडल जीते गए थे। हमारे भारत ने 3 जो मेडल जीते थे ये दोस्तों आपके सिल्वर मेडल, 3 सिल्वर मेडल जीते थे। 8 मेडल हमारे भारत ने जो जीते थे वे दोस्तों आपके ब्रॉन्ज मेडल जीते थे। अगला है, हाल में अक्टूबर 2024 में भारत रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? याद रखना एम राजेश्वर राव को। कौन बने? एम राजेश्वर राव को। पहली बार इनको बेटा 2020 में रीअपॉइंटमेंट हुए थे, 2024 तक के लिए, 2024 में फिर से रीअपॉइंटमेंट कर दी गई एक साल के लिए। ऐसा काम करो कि अगर आपका कार्यकाल पूरा हो जाए, इतना अच्छा काम करो कि दोबारा से फिर फिर दोबारा से, देख रहे हो 2020 से हट रहे हैं, 4 साल निकल गए और, और एक साल के लिए बढ़ा दिया गया कार्यकाल, कोई मिल ही नहीं रहा। हाल ही में किस भारतीय को डब्ल्यू एच ओ के 77वें सीरो सत्र के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? बेटा जेपी नड्डा, बीजेपी पार्टी के अध्यक्ष हैं, जेपी नड्डा को चुना गया। हाल ही में किस शहर को 2024 में विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा की मेजबानी के लिए चुना गया? बताओ 2024 में विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा की मेजबानी कौन करेगा? फटाफट से कमेंट करो, फटाफट से।
जल्दी से दे दिया आंसर। चलो कहां पे थे हम लोग? हाल ही में किस शहर को 2024 में विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा की मेजबानी के लिए चुना गया है? किसको चुना गया? दिल्ली को चुना गया भैया आपकी बार। किसको चुना गया? दिल्ली को आपकी बार चुन लिया गया है। ये कब से कब तक दोस्तों शुभारंभ होगा? 14 से लेकर 14 तारीख तक, मतलब मतलब 14 अक्टूबर से लेकर 14 अक्टूबर से लेकर 14 नवंबर 2024 तक इसका शुभारंभ किया जाएगा। क्वेश्चन क्या क्या रहा है? दूरसंचार मानकीकरण की बात हो रही है, टेलीकम्युनिकेशन, दूरसंचार। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस खेल से संबंधित दीप दीपा कर्माकर ने 7 अक्टूबर को संन्यास लेने की योजना बना ली है? भैया छोड़ना ही मत। तैराकी थी, एथलेटिक्स थी, बैडमिंटन से रिलेटेड थी, ये दोस्तों आपके जिम्नास्टिक्स से रिलेटेड थे। इन्होंने जो संन्यास लेने की घोषणा की है बेटा, 7 अक्टूबर को इन्होंने पहली बार संन्यास लेने का ऐलान कर दिया था। इन्होंने दोस्तों याद रखना, इन्होंने 2016 में इन्होंने 2016 में जो गेम हुआ था रियो ओलंपिक रियो ओलंपिक तथा तथा 2016 से पहले दोस्तों 2015 में गेम हुआ था, वो हुआ था आपके कॉमनवेल्थ कॉमनवेल्थ गेम्स। इन दोनों गेम्स के अंदर बेटा ब्रॉन्ज मेडल जीत के लाई थी जिम्नास्टिक में, ठीक है, ब्रॉन्ज मेडल जीत के लाई थी जो, जो जिम्नास्टिक में। ये अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है।
इसमें 2015 में कॉमनवेल्थ गेम्स में ब्रॉन्ज लेके आई थी और इसमें ब्रॉन्ज चूक गई थी, इसमें मेडल चूक गई थी, इसमें लेके आई थी। अब सही है। हाल ही में किसे जैव विविधता संरक्षण के लिए दोस्तों मिडोरी पुरस्कार 2024 से शुरुआत से सम्मानित किया गया? M I D O R I prize 2024। ये पुरस्कार निम्नलिखित में से किसको दिया गया? ये पुरस्कार दीपा कर्माकर को दिया गया, वोरा वोरोनोवा को दिया गया। तो याद रखना वोरा वोरोनोवा को यह पुरस्कार दिया गया है। सर जी दो लोगों को दिया गया, एक का नाम है वोरा, और ये वोरा का संबंध किस देश से होगा? इनका संबंध दोस्तों याद रखना आप लोग, ये आपके कजाकिस्तान से संबंधित है, ये नंबर एक पर। और दूसरा जो पुरस्कार दिया गया है सर वो किसको दिया गया? वो दिया गया इसाबेल को। दूसरा पुरस्कार किसको दिया गया? इसाबेल, इसाबेल अंगुस्टिन को दिया गया, अंगुस्टियन को दिया गया। इनका संबंध दोस्तों किस देश से था? इनका संबंध आपको याद रखना है दोस्तों आपके पेरू से था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार के किस मंत्रालय ने विश्व स्तरीय सुविधाएं पर हम सफर नीति का शुभारंभ कर दिया? हम सफर नीति को लॉन्च किया है राजमार्ग मंत्रालय, मतलब नितिन गडकरी के द्वारा। हाल ही में 8 अक्टूबर 2024 को भारतीय वायुसेना का बानवेवा स्थापना दिवस मनाया गया। कहां पर मनाया गया है? क्वेश्चन है, हाल में 8 अक्टूबर 2024 को भारतीय वायुसेना ने अपना बानवेवा स्थापना दिवस मनाया। आपको पता होगी स्थापना दोस्तों इसकी होती है 8 अक्टूबर 1932 को होती है। इसीलिए आप ये कंफ्यूजन नहीं होगे कि भारत को स्वतंत्रता प्राप्त 75वां ईयर बनाया गया और एयरफोर्स को बानवेवा बनाया गया, क्योंकि बेटा वो 1932 से रिलेटेड है। और यही 1932 जो है, इसीलिए इसी 8 अक्टूबर को हम लोग दिवस के तौर पर मनाते हैं वायुसेना के लिए, ना कि 26 जनवरी को। समझ में आ गई बात? तो आंसर क्या होगा? बानवेवा स्थापना दिवस मनाया हम लोगों ने कहाँ पर है? ये हम लोगों ने मनाया है दोस्तों याद रखना तांबरम वायुसेना स्टेशन पर मनाया है। ये कहाँ पर पड़ता है? तांबरम वायुसेना स्टेशन। यह स्टेशन दोस्तों आपके चेन्नई यानी कि आपके तमिलनाडु में पड़ता है। अगला, किस अभिनेत्री ने कच्छ एक्सप्रेस फिल्म के लिए 70वें राष्ट्रीय पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता है? यह पुरस्कार दोस्तों जीता है आपकी मानसी पारेख ने जीता है। मूवी का नाम क्या था? कच्छ पारेख। और अभी हाल ही में 70वें नेशनल पुरस्कार दिए गए हैं, वो तो पता ही आपको। मिथुन चक्रवर्ती को कौन सा पुरस्कार मिला है? वही एकमात्र लाइफ टाइम। हाल ही में किस पड़ो किस देश में ऐतिहासिक 27 वर्षों के बाद, किस राज्य में 27, किस देश में लिखा हुआ है, वैसे शहर होगा, एक बार पढ़ो पहले क्वेश्चन। हाल ही में किस देश में ऐतिहासिक 27 वर्षों के बाद 15वीं ईरानी कप का आयोजन किया जाएगा? ये क्वेश्चन शहर से रिलेटेड था, देश ऑप्शन में आ गया, कोई बात नहीं बेटा, याद रखना 15वीं बार जो आपका ईरानी कप हो, हो रहा है, रांची में हुआ, जयपुर में हुआ दोस्तों, आंसर याद रखना आपके मुंबई में होस्ट किया गया।
पहले इसको आईडीएफसी फर्स्ट बैंक कप के नाम से जाना जाता था, बाद में इसका नाम बदलकर ईरानी कर दिया गया। रिलेटेड टू क्रिकेट, डीआरडीओ ने अक्टूबर 2024 में किस राज्य में, किस राज्य के अंदर दोस्तों, किस राज्य के अंदर वर्ल्डस मिसाइल का आ, मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण कर दिया है? बताओ कहां पर? वर्ल्डस मिसाइल का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया था डीआरडीओ के द्वारा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये राजस्थान के अंदर दोस्तों किया गया था। कहाँ के अंदर किया था? इसका शुभारंभ आपके राजस्थान के अंदर किया गया था। सर यहाँ पर आप लोगों ने इतना बड़ा नाम लिख रखा है जो पढ़ने में अजीब लग रहा है, इसका मतलब इसका मतलब फुल फॉर्म है। क्या फुल फॉर्म है इसका? इसका फुल फॉर्म बेटा है वेरी शॉर्ट, इसका फुल फॉर्म बनता है वेरी शॉर्ट रेंज, इसका फुल फॉर्म बनता है very short range air defence system, air defence, air defence system, air defence system, very short range air defence system. 2024 एशियाई युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप में रिकॉर्ड अंडर 18 महिला टीम स्पर्धा में रजत पदक जीता। रजत पदक जीता था हमारी वैष्णवी पवार के द्वारा रजत पदक। डब्ल्यू एच ओ दक्षिण डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र का सतहत्तरवां सत्र जो हुआ था किस शहर में आयोजित हुआ है? डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशिया का सतहत्तरवां सेशन अब की बार हुआ है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का, बताओ कहां पर हुआ है? ऑप्शन में बीजिंग, जकार्ता, नई दिल्ली या फिर आपके कुआलालंपुर में हुआ था। बीजिंग चाइना में, जकार्ता इंडोनेशिया में, कुआलालंपुर मलेशिया में, एकमात्र ऑप्शन दिल्ली भारत के अंदर हुआ था। 8 अक्टूबर से शुरू होने वाला मालाबार 2024 नौसैनिक अभ्यास है। बेटा 8 अक्टूबर से शुरू होने वाला मालाबार 2024 नौसैनिक अभ्यास किस शहर में आपकी बार होने वाला है? जब भी दोस्तों हम लोग बात करते हैं एक अभ्यास की जिसको हम लोग जानते हैं मालाबार के नाम से, ये कोई नॉर्मल अभ्यास नहीं है दोस्तों। इसमें चार बड़ी ताकतें, परंतु इसका शुभारंभ उन्नीस सौ बानवे में सिर्फ दो देशों के द्वारा किया जाता है। वो देश दोस्तों थे हमारे भारत और एक आपका अमेरिका। सिर्फ इन दो देशों ने इसका शुभारंभ किया। बाद में इसमें सिंगापुर भी जुड़ा, कनाडा भी जुड़ा, 2007 की बात है, जापान भी जुड़ा, ऑस्ट्रेलिया भी जुड़ा, इनकी संख्या बढ़ के छह हो गई, सात हो गई, बाद में सब चले गए। फिर बाद में आधिकारिक तौर पर दोस्तों ऑफिशियली 2014 में आया, परंतु 2015 में हस्ताक्षर किए ऑफिशियल तौर पर जापान ने कि भैया हम भी इसको होस्ट कर, मतलब हम भी इसमें हमेशा करेंगे अभ्यास। 2007 में आए थे लेकिन अब हम हमेशा करेंगे। शिंजो आबे उस, उस समय प्रधानमंत्री थे। फिर जाकर दोस्तों 2020 में एक और नया देश जुड़ा जिसका नाम बना ऑस्ट्रेलिया। परंतु ऑस्ट्रेलिया अभी भी वो ऐसा देश है जो बेटा ऑफिशियली नहीं है, जो बेटा नॉन ऑफिशियली है, परंतु जापान ऑफिशियल तरीके से ऐड है। तो मालाबार अब कितने देशों के मध्य होता है? मालाबार दोस्तों क्वाड के मध्य होता है, क्योंकि क्वाड कब बना? 2007 में, और क्वाड प्लस कब बना? 2017 में। क्वाड में दो देशों की संख्या कितनी है? चार। कौन कौन से देश हैं? भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया, चार देश हैं। अब समझ गए होगे क्वेश्चन। और 2000 मतलब सत्ताईसवें संस्करण को होस्ट करने वाला ऐसा देश जो नॉन ऑफिशियल है, ऑस्ट्रेलिया, मालाबार को। जापान मालाबार और अब हमारा भारत इसको होस्ट कर रहा है। तो आंसर क्या मारोगे? चेन्नई में होस्ट हुआ है? नहीं दोस्तों, अब की बार इसका शुभारंभ आपके विशाखापट्टनम में किया गया है। कहां पर किया गया? विशाखापट्टनम में 8 तारीख को। आंध्र प्रदेश। बाजरा समुदाय की समृद्ध विरासत को प्रदर्शित करने वाला बाजरा विरासत संग्रहालय किस राज्य में स्थित किया गया है? याद रखना तेरह दीर्घकलाओं के साथ में, दीर्घाओं के साथ में गुजरात, कनाडा, महाराष्ट्र। ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया है, बट कोई बात नहीं। सिंगापुर ओपन स्नूकर का खिताब जैडन ओंग पर पांच एक की जीत के साथ किसने जीता? किसी भारतीय ने जीता, इसीलिए स्पेशल क्वेश्चन है। पांच एक से जीता है स्नूकर। आंसर बताइए दोस्तों क्या होगा? ऑप्शन में स्नूकर को आप लोग बिलियर्ड्स भी कह सकते हो, एज अ बिलियर्ड्स के तौर पर बिलियर्ड्स भी कह सकते हो। आंसर दो, आदित्य मेहता होगा, सौरभ कोठारी होगा, पंकज आडवाणी होगा, या फिर दोस्तों इनका नाम होगा मनन चंद्रा। दिए गए ऑप्शन में से एकमात्र ऑप्शन सबसे गंभीर है, वो है बेटा पंकज आडवाणी का, सबसे पावरफुल बिलियर्ड्स प्लेयर स्नूकर। तो सिंगापुर ओपन में दोस्तों इन्होंने जैडन ओंग को पांच एक से हरा दिया और जीत गए हैं इस खिताब को। ठीक है, किस देश ने रुपए कार्ड लॉन्च करने और हवाई अड्डे के उन्नयन के माध्यम से भारत के साथ संबंधों को और ज्यादा मजबूत कर दिया है? बताओ ऐसा कौन सा देश है जिसने ऐसे संबंध हमारे साथ देश के साथ में बहुत ज्यादा मैंने दोबारा से कर दिए हैं। और ये वही देश है जो हमारे देश के साथ ऑलरेडी समझौतों को तोड़ चुका है और दोबारा से रिश्ते जोड़ चुका है। ये वही क्वेश्चन आपके सामने बिल्कुल सेम है रिसेंटली। तो ध्यान रखना दोस्तों, नेपाल नहीं, हम जुड़े हैं रिश्ते, श्रीलंका जुड़े हैं बांग्लादेश से, ये तो बातें खत्म करो इसकी। बेटा मालदीव, सारे रिश्ते दोस्तों मालदीव ने हमारे भारत के साथ तोड़ दिए थे, हुआ था, सब कुछ खत्म हो गया था, और अब देखिए आप अगेन। अगला, पूर्वोत्तर भारत की संस्कृति को प्रदर्शित करने वाला भारतीय कला महोत्सव किस भारतीय राज्य में संपन्न किया गया है? भारतीय कला महोत्सव 2024 बेटा कहां पर हुआ? असम, वेस्ट बंगाल, तेलंगाना या फिर आपके या फिर आपके केरल के अंदर। बताओ किस स्थान पर इसको होस्ट किया गया है?
ये भी बड़ा प्यारा क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छा और ताकतवर क्वेश्चन है। पूर्वोत्तर भारत की संस्कृति को प्रदर्शित करने वाला भारतीय कला महोत्सव किस भारतीय राज्य में संपन्न किया गया? क्वेश्चन नंबर अड़तीस का आंसर असम में किया गया, वेस्ट बंगाल में किया गया, तेलंगाना में किया गया। बिल्कुल, कहाँ पे दोस्तों हुआ ये आपका? तेलंगाना में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है भारतीय कला महोत्सव, और इसमें सबसे ज्यादा कौन पार्टिसिपेट करता है? रख लो भैया, सबसे ज्यादा पार्टिसिपेट करते हैं डिसेबिलिटीज पर्सन। अगला है, किस बैंक ने भारत का पहला 500 मिलियन डॉलर का ब्लू लोन प्रदान करने के लिए आईएफसी के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर कर दिए हैं? ऑप्शन आपके पास में 500 मिलियन डॉलर तक का ब्लू लोन जो आसानी से दिया जा सके, तो आईएफसी के साथ हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। Inter financing bank, HDFC bank होगी, आईसीआई आईसीआईसीआई बैंक होगी। यहाँ पे याद रखना आईएफसी का मतलब इंडिया फाइनेंशियल बैंक कॉर्पोरेशन नहीं है, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन इसका फुल फॉर्म होता है। यह समझौता किसके मध्य किया गया? यह समझौता दोस्तों आपकी एक्सिस बैंक के मध्य किया गया। अगला है, वह भारतीय जिम्नास्टिक कौन है जिन्हें 25 साल की स्पर्धा प्रतिस्पर्धा करियर के बाद सेवानिवृत्त की घोषणा कर दी है? बेसिक क्वेश्चन, थोड़ा दिमाग लगाओगे आंसर आ जाएगा। दीपा कर्माकर जिम्नास्टिक प्लेयर, एकमात्र ऑप्शन ही उनका है। कुछ रिपीटेड है, नो इशू। भारत में किस देश के उच्चायुक्त ने अक्टूबर 2024 में अरुणाचल प्रदेश का दौरा किया था? किस देश के उच्चायुक्त के द्वारा? तो याद रखना दोस्तों, कनाडा के द्वारा नहीं, ऑस्ट्रेलिया के उच्चायुक्त के द्वारा। न्यूज में है और पेपर में है। वित्तीय चुनौतियों से निपटने के लिए किस देश को भारत से 400 मिलियन डॉलर और 3000 करोड़ रुपए की मुद्रा अदला बदली मिली है? बताओ, वित्तीय चुनौतियों से निपटने के लिए किस देश को भारत से, भारत समर्थन हर प्रकार का हर देश को देता है भाई साहब, तो किस देश को भारत से 400 मिलियन डॉलर और 3000 करोड़ रुपए की मुद्रा अदला बदली करके दे दी गई है ताकि आप अपने देश से, देश में जो चुनौती है फाइनेंशियली उनसे निपट सको। देखना कौन सा देश हो सकता है? मालदीव। क्या बात है सर, यह है हमारा भारत। अगला बयालीस के बाद तैतालीस, भारतीय क्रिकेट बोर्ड, क्रिकेट भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड मतलब बीसीसीआई, तो बीसीसीआई की भ्रष्टाचार निरोधक इकाई का नया प्रमुख कौन बना है? शरद कुमार। अभी हम लोग क्या पढ़े? शरद कुमार के बारे में पढ़े थे। खैर, गहरे पानी के हाइड हाइड्रोग्राफिक मानचित्रण के लिए भारतीय नौसेना के नवीनतम बड़े सर्वेक्षण पोत का नाम क्या है? मैं नहीं बताऊंगा, बताओ आंसर। गहरे पानी के हाइड्रोग्राफिक मानचित्रण के लिए, हाइड्रोग्राफिक मानचित्रण का मतलब क्या होता है? जो पानी के अंदर जो आप चित्रण लेते हो वो तकनीक होती है। तो तकनीक, इस तकनीक के लिए भारतीय नौसेना के नवीनतम सबसे बड़े सर्वेक्षण जहाज का नाम बताओ जो हाल ही में ऐड कर लिया गया है। ऑप्शन में है संध्यक सतपुड़ा है, ऑप्शन में है निर्देशक, ऑप्शन में है घड़ियाल। आंसर बताइए क्या होगा?
एक चीज कंफर्म है, घड़ियाल नहीं होगा क्योंकि ये पुराना है। नई का आंसर बताइए क्या हो सकता है? है कोई जो बता सके मुझे नए का आंसर क्या होगा? कोई बात नहीं। संध्यक जिसका भी आंसर गलत है और सतपुड़ा भी आंसर गलत है। करेक्ट आंसर जो क्वेश्चन का होगा वो आपका निर्देशक हो जाएगा। खैर सर जी आ, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, I B S A M A R V triple, अच्छा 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 ठीक है। नौसैनिक अभ्यास में भाग लेने के लिए I N S Tanwar जो है वो कहां पर पहुंचा है? साउथ अफ्रीका में इस अभ्यास को शुभारंभ हो रहा है। ठीक है, मल्टीलिंगल, बहुत सारे देश आएंगे इसमें। भारत का कौन सा शहर, भारत का कौन सा शहर विश्व पिकलबॉल चैंपियनशिप सीरीज की मेजबानी करेगा? बेटा पिक लेवल सीरीज की मेजबानी कौन करेगा? न्यू दिल्ली करेगा, साउथ अफ्रीका, मुंबई, बेंगलुरु या फिर आपका हैदराबाद करेगा? नई दिल्ली हटा दोस्तों, आपका यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर मुंबई महाराष्ट्र करेगा। पिकेलल चैंपियनशिप का शुभारंभ कब से कब तक होगा यह आयोजन दोस्तों? आपके 12 तारीख से लेकर 17 नवंबर। ये पहली प्रतियोगिता है जो आपने पहली बार सुनी होगी, खैर कोई बात नहीं। 12 से लेकर 17 नवंबर 2024 तक दिल्ली के अंदर इसका शुभारंभ किया जाएगा। लगभग लगभग भारत, सिंगापुर, जापान जैसे 6 से 7 देश शामिल होकर लगभग 650 प्लेयर्स इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। 650। उस्ताद अलाउद्दीन खान महोत्सव किस भारतीय राज्य में आयोजित किया जाएगा? उस्ताद अलाउद्दीन खान ये दोस्तों आपके महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान नहीं, आंसर होगा आपके मध्य प्रदेश में। सर जी वर्तमान में कौन सा अफ्रीकी देश मार्बर्ग वायरस रोग के लिए अपने पहले प्रकोप का अनुभव कर रहा है? युगांडा, रवांडा, कोंगो या फिर आपका केन्या कर रहा है? बेटा कौन कर रहा है? छोटा सा क्वेश्चन है। मार्बर्ग वायरस बहुत ज्यादा न्यूज में है, किस देश से रिलेटेड है ये क्वेश्चन भी आप लोग मेरे साथ बहुत आराम से पढ़ चुके हो। मार्बर्ग वायरस चपेट में लगभग 12 से 13 लोगों की मृत्यु भी हो गई थी और उसके तुरंत बाद ये बेटा अनुभव कर रहा है और देश में इमरजेंसी भी लगा चुका है। देश का नाम युगांडा होगा, देश का नाम कोंगो होगा, केन्या होगा, है सारे देश, लेकिन सबसे ज्यादा प्रभावी रवांडा। 2025 में राष्ट्रीय खेलों के 38वें संस्करण की मेजबानी करने के लिए किस राज्य को दोस्तों चुन लिया गया है? कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है इस क्वेश्चन में है, कुछ भी सोचने की जरूरत ही नहीं है बेटा। अड़तीसवां क्या है? एडिशन होगा। अड़तीसवां क्या है? एडिशन है। किस खेल का? ये बेटा आपके नेशनल गेम्स हैं, ये आपके नेशनल गेम्स हैं। और नेशनल गेम्स में याद रखना 2025 में जो गेम होगा उसको होस्ट कौन करेगा? तो बेटा जिस राज्य को चुना गया है उस राज्य का नाम हम लोग उत्तराखंड जानते हैं। तो आंसर क्या मार दोगे? उत्तराखंड।
21वें आसियान भारत शिखर सम्मेलन और 19वें पूर्व पूर्वी एशियाई शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? Option, which country will host the 21st ASEAN India Summit and 19th East Asia East Asia Summit host by, बताओ कौन करेगा? अरे एक मिनट रुकना, क्वेश्चन पढ़ने दो। 21वें आसियान भारत शिखर सम्मेलन, अच्छा ठीक है, और 19वें पूर्व एशियाई शिखर सम्मेलन, दोनों की मेजबानी एक साथ जो होस्ट करेगा, याद रखना बेटा आपका लाओस होस्ट करेगा। लाओस यही एशियन कंट्री है दक्षिणी में। विश्व की 8000 मीटर की सभी 14 चोटियों को पार करने वाले सबसे कम उम्र के पर्वतारोही का नाम बताइए। यहीं पर अगर मैं दोस्तों भारत की बात कर दूं, यहीं पर अगर मैं आपसे बेटा भारत की बात कर दूं और भारत के अंदर 8000 plus metre plus metre cross करने वाले वुमेन का नाम बताइए। तो वुमेन ने दोस्तों कितने पर्वतों को क्रॉस किया है? पांच पर्वतों को। नाम किया है, नाम इनका बन जाता है साथियों प्रियंका मोहिते, सिर्फ और सिर्फ पांच पर्वत, ठीक है। ये कहाँ की है? महाराष्ट्र की है प्रियंका मोहिते। यहीं पर अगर मैं मेल की मैन की बात कर दूं बेटा, मैन में कौन बना है? याद रखना आठ पर्वतों को क्रॉस कर चुके हैं, इनका नाम बेटा हो चुका है अर्जुन वाजपेयी। नाम इनका हो चुका है अर्जुन वाजपेयी। ये सर जी कहाँ के रहने वाले हैं? ये बेटा आपके ग्रेटर नोएडा, ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश सेक्टर इक्यावन के रहने वाले हैं। लेकिन इनका टारगेट है कि दुनिया के चौदह पर्वत जो 8000 मीटर की ऊंचाई पर हैं उनको क्रॉस करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बना देंगे, नहीं सिर्फ भारत का रिकॉर्ड बनाएंगे, क्योंकि दुनिया में पहले कोई कर चुका है। कौन सर जी ये काम कर चुका है? चौदह। तो याद रखना क्वेश्चन का आंसर डेविड शेरपा, तेंजिंग नोर्गे, नीमा रिंती शेरपा आंसर होगा। तो बेटा आंसर रट, रट, रट लेना आप लोग इस क्वेश्चन का। Nima Rinji Sherpa is the correct answer. इनकी एज कितनी है? सिर्फ और सिर्फ साथियों अठारह वर्ष इनकी एज है, सिर्फ अठारह वर्ष। बेटा सोच के भी शर्म आ रही होगी, अठारह वर्ष। और इन्होंने ये काम दोस्तों नौ अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को अंतिम पर्वत शीश पांगमा आठ हजार सत्ताईस मीटर जिसकी ऊंचाई है उस पर चढ़ के वर्ल्ड रिकॉर्ड बेटा बना दिया है। किस भारतीय राज्य ने मादक पदार्थों की तस्करी और लत से निपटने के लिए संकल्प पहल का शुभारंभ किया? Which Indian state launched the Sankalp initiative to combat during uh, drug trafficking and addiction? Punjab, Assam, Uttarakhand या फिर आपका हिमाचल प्रदेश। एक मिनट देना यार, पानी।
पानी पीने नहीं जा रहा, दिक्कत ये मैं बताता हूँ आपको। सत्रह अठारह तारीख को मैंने क्लास ली थी आपकी, जिस रात में NTPC की लास्ट डेट थी और <clears throat> मैं पूरी रात नहीं सोया था, सिर्फ फॉर्म ऑफलाइन ऑनलाइन करता रहा। तो <clears throat> और लगभग तीन साढ़े तीन बजे मेरी आंख लग गई क्वेश्चन बनाने के बाद में, लेकिन वन लाइनर <clears throat> और फिर मैं सो गया, वो भी कूलर चला के, पानी चल रहा था कूलर में। क्लास की टाइमिंग चार पैंतालीस पे मैं उठा, नहीं उठ पाया, फिर पाँच पाँच पे उठा, फिर पाँच दस पे क्लास स्टार्ट हुई थी आपकी। मैंने उस दिन वन लाइनर पढ़ाया था, तब से शरीर जो है ना वैसा हो रहा है एकदम। तो मैंने तब से लेकर अभी तक सिर्फ दलिया खाया है बस। तो मैं जब उठता हूँ तो सोचो दलिया कहाँ ही पेट में रहता है, तो पेट में दर्द नहीं हो रहा, जैसे नहीं गैस टाइप की बनती है, गुब्बारे टाइप के, ऐसा लग रहा है पेट में, इसलिए मैं कुछ नहीं, मैं और लगी है मुझे भूख, क्लास चल रही है, पाँच बजे कौन ही खाना बनाता है, तो भाई मैं पानी या कुछ खाने के लिए जाता हूँ ताकि थोड़ा सा मेंटेन हो जाए, ताकि ये सेशन खत्म हो जाए। किस भारतीय राज्य लेकिन रेगुलरिटी नहीं टूटेगी। <laughs> रेगुलर में बहुत इशू होते थे ना पहले, इसलिए रेगुलरिटी नहीं टूटेगी, हम लोग आगे पीछे कर सकते हैं, बट रेगुलर रहेंगे तो बेस्ट रहेगा। आप मेरी वजह से सुबह उठते हो और मेरे ना आने की वजह से आप लोगों का टाइम वेस्ट होता है। किस भारतीय राज्य ने मादक पदार्थों की तस्करी और लत से निपटने के लिए संकल्प पहल का शुभारंभ किया था? संकल्प पहल लॉन्च बाई पंजाब, असम, उत्तराखंड नहीं दोस्तों, आपकी हिमाचल प्रदेश की था। हिमाचल प्रदेश ने एक फेस्टिवल का शुभारंभ किया था रिसेंटली, ई फ्लाइंग नहीं, फ्लाइंग फेस्टिवल, हिमाचल प्रदेश ने भी हाल ही में फ्लाइंग फेस्टिवल का शुभारंभ किया था। ये बात है आपके 18 अक्टूबर की। 1990 में से उन्नीस उन्नीस सौ नब्बे से 2012 तक टाटा समूह और टाटा संघ के अध्यक्ष कौन थे जिनका निधन हो गया? सबको पता है दोस्तों, रतन टाटा जी थे। रतन टाटा जी थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। क्या ही बताऊं मैं बेटा, इनको वर्ष 2000 में एक पुरस्कार मिला था। उस पुरस्कार का नाम था साथियों, उस पुरस्कार का नाम था पद्म भूषण। नाम क्या था? पद्म भूषण। इन्हीं को साथियों 2008 में एक और पुरस्कार दिया गया जिस पुरस्कार का नाम था पद्म विभूषण। पद्म विभूषण। और बेटा रियलिटी तो ये है कि रतन टाटा जैसे देश के अनमोल अनमोल रत्न को भारत रत्न दिया जाना चाहिए। अब तो खैर चले गए हैं तो मरणोपरांत दो, लेकिन 2025 में इनको भारत रत्न जरूर मिलना चाहिए। अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस विश्व स्तर पर किस तारीख को मनाया गया जाता है? On which date in the International Day of the Girl Child, ठीक है, कमेमोरेटेड ग्लोबली। 11 अक्टूबर को हम लोग प्रत्येक वर्ष मनाते हैं। कब मनाते हैं? इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर को। 1 अगस्त 2025 से नेस्ले इंडिया लिमिटेड के प्रबंधक निदेशक के रूप में किसको नियुक्त किया गया? Who has been appointed as the managing director of Nestle India Limited effective August 1 2025? कौन दोस्तों बनेंगे? उनका नाम याद रखना मनीष तिवारी बेटा उनका नाम है। नेस्ले कंपनी एक है, एक नेस्ले कंपनी है जो कंपनी कॉफी वगैरह आपने देखी होगी नेस्ले की आती है, वो कंपनी है। इसका कारोबार संभालेंगे एमडी के तौर पर 1 अगस्त 2025 से। आरबीआई ने वित्त वर्ष 2024-25 में भारत के लिए कितनी जीडीपी वृद्धि दर रहने का अनुमान लगाया है? 7.2% ये लगाया है दोस्तों आपके फाइनेंशियल ईयर 2000, ये लगाया है फाइनेंशियल ईयर 2024-25 के लिए, फाइनेंशियल ईयर 2024-25 के लिए। अगला एक मिनट और याद रखना, यहाँ पर बेटा अलग अलग कोरम होते हैं, वो होता है ना, आपने देखा Q1 है, Q2 है, Q3 और आपका Q4 है। इस बेस पर याद रखना 7%, फिर 7.4%, फिर 7.4%, Q1, Q2, Q3 और Q4 अभी हुआ नहीं, दिसंबर में हुआ जाकर। तिमाही वाला सिस्टम है ना, ये चार तिमाही पड़ती जाती है बारह साल में। वर्ष 2021-22 के लिए नाबार्ड सर्वेक्षण के अनुसार ग्रामीण परिवारों की औसत मासिक आय कितनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गरीबी का अनुमान लगाया जाता है, ये क्वेश्चन साथियों उसी से रिलेटेड है जो गरीबी के अनुमान से, गरीबी का अनुमान लगाया जाता है उससे। बताओ आंसर क्या होगा?
चलिए, वर्ष 2021-22 के लिए नाबार्ड सर्वेक्षण के अनुसार ग्रामीण परिवारों की औसत मासिक आय का अनुमान जो लगाया गया बारह हजार छह सौ अट्ठानवे रुपए दोस्तों लगाया गया है। एक मंथ में ग्रामीण जो लोग होते हैं एक महीने में बारह हजार छह सौ अट्ठानवे रुपए नॉर्मल तौर पर कमा लेते हैं, ऐसा दोस्तों अनुमान इन्होंने लगाया है। और आठ हजार उनसठ अंतिम अनुमान लगाया गया था, ये लगाया गया था दोस्तों कब, ये लगाया गया था आपके 2016-17 में, 2016-17 का अनुमान है। और बेटा अब इसमें बताया गया है, मैं नहीं बता रहा, ये खुद बता रहे हैं, सत्तावन परसेंट की वृद्धि हुई है। सत्तानवे सत्तानवे परसेंट की वृद्धि होकर बारह हजार छह सौ अट्ठानवे रुपए दो हजार इक्कीस बाईस में हो गए हैं। ये अनुमान दोस्तों आपके नाबार्ड के द्वारा लगाया गया। ऑफकोर्स हो गया है, इसमें कोई हंसक वाली बात नहीं है, ऑफकोर्स हुआ है। किस भारतीय संस्थान ने, हेलो हाँ मम्मी चल चले चलो, किस भारतीय संस्थान ने स्वच्छ ऊर्जा संक्रमण को बढ़ावा देने के लिए अंतरराष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? एकमात्र है, बॉम्बे है, मद्रास है, नहीं दोस्तों IIT Delhi is the correct answer. IIT Delhi के साथ ये समझौता हुआ था। डब्ल्यूएचओ ने किस देश डब्ल्यूएचओ ने किस देश को सार्वजनिक स्वास्थ्य समस्या के रूप में ट्रेकोमा को खत्म करने के लिए प्रमाणित किया है? Which country has been certified by the WHO for eliminating trachoma as a public health problem? आंखों से रिलेटेड अफ्रीका में सबसे ज्यादा ताकतवर बीमारी है जिसका नाम दोस्तों ट्रैकोमा है।
जिसका नाम ट्रैकोमा है, ठीक है, जो आंखों से रिलेटेड बीमारी है। ऐसे ऐसे जैसा आपने देखा होगा, भारत में नहीं है किसी के अंदर, होगा कोई रेयर केस में, परंतु ट्रेकोमा एक, एक, एक इस प्रकार की बीमारी है, अगर वो बीमारी किसी को हो जाती है तो उसकी आंखें जब आप देखोगे तो ये लगेगा कि उसकी आंखें बाहर आ रही हों और आंखों से हमेशा पानी टाइप का निकलता रहेगा और हर चार पांच चार पांच दिन बाद उसकी आंखें लाल हो जाती हैं। ये बेटा बीमारी के लक्षण है और ये बहुत ताकतवर बीमारी है, ये कोई नॉर्मल बीमारी नहीं है। लेकिन काफी सारे देश ऐसे हैं जो इस बीमारी से बाहर आ रहे हैं। इसी क्वेश्चन, इसी बेस पर इस इसमें एक ऐसा देश है, तो किस देश को सार्वजनिक स्वास्थ्य समस्या के रूप में ट्रैकोमा को खत्म करने के लिए प्रमाणित किया गया? सार्वजनिक तौर पर भारत ने पूरी तरीके से ट्रैकोमा को निपटा दिया है। सर जी उनसठ के बाद साठ, कौन सा भारतीय राज्य कैमूर जिले में अपना दूसरा बाघ अभ्यारण्य स्थापित कर रहा है? बेटा वो याद रखना बिहार। बिहार में नागिनक्टी मोस्ट इंपोर्टेंट था, तो दूसरा याद रखना दोस्तों आप लोग बिहार के अंदर आ, आपका कैमूर जिले के अंदर दोस्तों ये आपका स्थित है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर में बार बार पूछेगा, ठीक है भैया। प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल का गृहनगर कौन सा देश है? कहाँ के रहने वाले हैं राफेल नडाल, जो बार बार न्यूज में आते हैं? बेटा आपके इटली के हैं नहीं, स्पेन के रहने वाले हैं राफेल नडाल, टेनिस प्लेयर। 2024 के साहित्य में नोबेल पुरस्कार विजेता हांगकांग का गृह देश कौन सा बन जाता है? साउथ कोरिया, जापान, चाइना या फिर आपका ताइवान? मुझे बस ये बता दो कि दो हज़ार दो सौ दो हज़ार चौबीस के साहित्य में नोबेल पुरस्कार विजेता जिनका नाम था हांगकांग का गृह देश कौन सा है? हांगकांग किस देश से है? परेशान मत होना, मैं आपको उस दिन भूल गया था, मैं अब आपसे कह रहा हूं, अभी कुछ देर में आप लोगों के पास में अगर ना आए तो मुझे मैसेज कर देना, एक पीडीएफ आएगी, उसमें सारे नोबेल पुरस्कार विजेता 2024 के और किस देश का कौन है। आपको बस ये याद रखना है किस देश का कौन है, ये बिल्कुल मत याद रखना किसको कौन सा मिला है, क्यों? जो अपडेटेड होगा मैं आपको खुद करवाऊंगा, बाकी सब छोड़ देना। ये नहीं कि ट्रिक बना ली रट लिए, कुछ नहीं होता उससे, फालतू का ड्रामा है। 2024 के साहित्य में नोबेल पुरस्कार विजेता हांगकांग का गृह देश दोस्तों कौन सा बन जाता है? ये आपके साउथ कोरिया के रहने वाले हैं। अगला है दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन, वो ये कहता है आपसे आईआरएफसी लिमिटेड के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक के रूप में किसको नियुक्त कर दिया गया है? बेटा कौन बना है वर्तमान में इसका अध्यक्ष? मनोज कुमार पांडे का नाम याद रखना, द नेम इज व्यक्ति मनोज कुमार पांडे। भारतीय विमान भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के सदस्य के रूप में किसको नियुक्त कर दिया गया? अनिल कुमार हैं कहीं पर, अनिल कुमार गुप्ता को बेटा नियुक्त किया गया है। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के सदस्य बने हैं हाल ही में अनिल कुमार गुप्ते। किस राज्य के डाक सर्कल ने उद्योग और परोपकार में रतन टाटा के योगदान को सम्मानित करने के लिए एक विशेष कवर जारी कर दिया है? बेटा रतन टाटा जी के सम्मान में बिहार सरकार ने डाक पोस्ट पर।
सेना प्रमुख ने किस शहर में अग्नि अग्नि अस्त्र बहुलक्ष्य विस्फोटक उपकरण को लॉन्च किया है? इसका नाम है अग्नि शस्त्र, अग्नि अस्त्र। बताओ कहां पर, नाम क्या है इसका? अग्नि अस्त्र। कहां पर किया है? नई दिल्ली में किया है, दिसपुर में किया है, गंगोट में किया है, या फिर आपके दोस्तों ईटानगर में किया है? आंसर होगा आपका गंगटोक में सर किया है। सरकारी सेवाओं तक निर्बाध पहुंच प्रदान करने के लिए किस ऐप ने डिजी लॉकर के साथ साझेदारी कर दी है? बेटा एम गवर्नेंस के द्वारा की गई है, उमंग के द्वारा। आंसर जो होगा वो बेटा आपका उमंग होगा। गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के नए सीईओ कौन बने हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम याद रखना बेटा, L Satya Srinivasan. The name of this person L Satya Srinivasan. Question number उनहत्तर है, अक्टूबर 2024 में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस किस तारीख को साथियों मनाया जाएगा? अक्टूबर 2024 में विश्व प्रवासी दिवस के तौर पर किस तारीख को मनाया जाएगा? ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर को साथियों मनाया जाएगा। अस्सी क्वेश्चन है, सत्तर हो चुके हैं, दस और बाकी हैं। अंतरराष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस प्रत्येक वर्ष हम लोग मनाते हैं, कब मनाते हैं? क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस प्रत्येक वर्ष हम लोग मनाते हैं, न्यूनीकरण कब मनाते हैं? ताकि आपदाएं बहुत कम आए, तेरह अक्टूबर को। डिजिटल कृषि की परिवर्तनकारी क्षमता का पता लगाने के लिए इंडिया डिजिटल एग्री कॉन्फ्रेंस 2024 का आयोजन कहां पर किया गया था? मुंबई में किया, बेंगलोर में किया, हैदराबाद में किया? नहीं। आंसर होगा आपके सर जी नई दिल्ली में किया है। विशेष आहार उपयोग के लिए पोषण और खाद्य पदार्थों पर कोडेक्स समिति का चवालीसवां सत्र का आयोजन हुआ कहां पर? बेटा इसका शुभारंभ आपके जर्मनी में किया गया था। किस कंपनी ने परीक्षण उड़ान के बाद यांत्रिक भुजाओं का उपयोग करके अपने स्टारशिप बूस्टर को सफलतापूर्वक पकड़ लिया? बेटा ये किसने पकड़ा है? और जो ये किया गया है ना काम, बेटा दुनिया में पहली बार ऐसा काम किसी ने किया है, बताओ किसने किया है, किस स्पेस एजेंसी ने किया है, वो भी दुनिया में पहली बार, बताओ। ऑप्शन में स्पेस एक्स है, ब्लू ओरिजिन है, बोइंग है, या फिर आपके वर्जिन गैलेक्टिक है। कौन होगा आंसर?
बताएं। चलिए तो बेटा स्पेस एक्स होगा, ब्लू ऑरिजिन होगा, बोइंग होगा, नहीं। दुनिया में बेटा एकमात्र कंपनी स्पेस एक्स, ये स्पेस से रिलेटेड कंपनी है। ये दुनिया की ऐसी एकमात्र कंपनी है जो ऐसे रॉकेट को बनाती है, रॉकेट अपने मालवाहक को ऊपर लेके जाएगा, जिसको लॉन्च करना है छोड़ के वापस आ जाएगा, वही खड़ा हो जाएगा। दुनिया में एकमात्र ऐसी कंपनी, इतनी डेवलपमेंट कंपनी है, उनका नाम है दोस्तों एलॉन मस्क, जो इसको चलाते हैं। कोई खास इनके पास दोस्तों डिग्री नहीं है इस चीज की, एलॉन मस्क के पास में नॉलेज नहीं थी, सिर्फ पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के स्पेस साइंटिस्ट पूरी पढ़ डाली और आज देखो स्पेस में वो कर रहे हैं जो दुनिया में कोई नहीं कर पा रहा है। ये दुनिया की पहली नैरो चिप बना रहे हैं जो इंसान के दिमाग पर लगाई जाएगी, जिससे इंसान के दिमाग पढ़ा जा सकता है, उसको कंट्रोल किया जा सकता है बाहर से। इसको कहते हैं innovate person in the world, भाई साहब, स्पेस एक्स। भारत और अमेरिकी नौसेना के बीच द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास मालाबार नौसैनिक अभ्यास पहली बार किस वर्ष किया गया था? सबको पता है, 1992 में पहली बार। भारत के किस तट पर नीले रक्त वाले घोड़े की नाल केकड़े विलुप्त होने के खतरे का सामना कर रहे हैं? बेटा ये उड़ीसा के अंदर केकड़े खो रहे हैं। अभी थोड़े दिन पहले कछुए हो रहे थे, ओडिल कछुए, उनके लिए इंडियन कोस्ट गार्ड ने ऑपरेशन चलाया था, ओडिल ऑपरेशन। किस राज्य ने अनु अनुसूचित जातियों को चार उपसमूहों ए बी सी डी में वर्गीकृत करने की प्रक्रिया को शुरू कर दिया है? बेटा ये काम आपकी तेलंगाना में, कांग्रेस पहुंच चुकी है ना, तो जाति जनगणना करवा लो, ये पता नहीं क्या क्या चल रहा है उधर। खैर, किस भारतीय राज्य ने व्यापक घरेलू जाति सर्वेक्षण शुरू किया जो ऐसा करने वाला भारत का तीसरा राज्य बना? अभी मैंने बताया ना, बिहार और आपका एक और राज्य आंध्र के बाद तेलंगाना बन चुका है। अगला देखो, हाँ, बिहार और तेलंगाना के बाद ये तीसरा राज्य बन चुका है तेलंगाना। ओ बिहार और आंध्र प्रदेश के बाद तीसरा राज्य बना है तेलंगाना, जाति जनगणना वाला। कौन सा देश रूस को प्रतिबंधित महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकियों का दूसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता बन चुका है? बेटा वो आपका चाइना बन चुका है।
कौन सी फिनटेक कंपनी भारत में यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस में पांचवी सबसे बड़ी खिलाड़ी बन चुकी है? मतलब कंपनी ऐसी है जो दोस्तों प्लेयर बन चुकी है एक प्रकार से, याद रखना नेवी। ये वो वाली नेवी नहीं है, ये वो वाली नेवी है जिसकी वॉलीबॉल आती है, आठ नौ सौ रुपए की आती है, बड़ी अच्छी चलती है बहुत। कैश, कॉस्को और नेवी अच्छी खासी आती है, ये वो कंपनी है स्पोर्ट्स में। 2024 ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की, भारत का स्थान कौन सा था? हमारा भारत ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 105वें स्थान पर बेटा पहुंच चुका है। ठीक है, हमारे भारत का स्कोर कितना है? दो, एक सौ सत्ताईस में से एक सौ पांच और सत्ताईस दशमलव तीन परसेंट स्कोर। हाल ही में टाटा ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया? बेटा आपने देखा होगा, अब या, याद रखना ये सेशन खत्म नहीं हुआ, यहाँ पर आपके 25 क्वेश्चन अभी स्टैटिक के जीके के चालू होंगे, तांडव सीरीज। पूरा सेशन वैसा ही होगा जैसे होता है, क्योंकि आज स्पेशल है इसलिए मंडे कोई बात नहीं, बट स्पेशल ताकि आपको पुराना डाटा छूट गया तो जो ग्यारह बारह तेरह तारीख का वो कवर हो जाए। सबसे पहले ये क्वेश्चन देखना आप लोग, यहाँ तक तो आपने अस्सी तक कवर किया, इक्यासी बार यानी जो क्वेश्चन है वो आपके क्वेश्चन ऑफ द डे है। रतन टाटा जी के जाने के बाद में टाटा ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में जिसको नियुक्त किया गया उसका आंसर आप मुझे ऑफलाइन कमेंट करके दोगे। इससे पहले 25 क्वेश्चन पर चलते हैं, फटाफट से निपटाओ, बहुत बेसिक क्वेश्चंस हैं, फटाफट निपटाओ, आगे बढ़ो, बहुत बार कवर किए होंगे। असमान अवसरों की असमानता की गारंटी प्रदान की गई है किस अनुच्छेद में? अवसरों की असमानता, फटाफट से बताओ और आगे बढ़ जाओ। असमान, अवसरों की असमानता की गारंटी, एक चीज आपको पता होगी, सारे आर्टिकल जो है वो आपके 12 से लेके 35 के बीच के हैं। 12 से लेके 35 तक दोस्तों हम लोगों ने यूएसए से लिया है, जिसको हम लोग मैग्ना कार्टा भी कहते हैं। भाग तीन में ये हैं, इनको हम लोग मौलिक कर्तव्य के रूप में जानते हैं, फंडामेंटल राइट्स। अवसरों की समानता, हमारे मौलिक अधिकारों को सात प्रकार से बांटा गया था, परंतु अब छह प्रकार से हैं। छह प्रकार में बेटा एक सबसे इंपॉर्टेंट है समता का अधिकार। किसका है दोस्तों? ये आपके समता क्या, समानता का। परंतु समानता का अधिकार बेटा आर्टिकल 11 से लेके 18 तक जाता है, ये अलग है जहां पर समानता की बात की गई है। अवसरों की समानता का मतलब है सबके लिए समान अवसर प्रदान किए जाएंगे। तो आंसर की बात की जाए, आर्टिकल 16 ये बात कहता है। कौन कहता है? 16। आर्टिकल 18 क्या कहता है? सभी प्रकार से वसानुगंध जो आपकी उपाधियां होंगी उनको खत्म करो, सबको बराबर ले आओ। बेसिक क्वेश्चन है। आर्टिकल 15 क्या कहता है बेटा? सार्वजनिक जो स्थान है वो सबके लिए समान है। आर्टिकल 17 क्या कहता है? अस्पृश्यता का अंत, लोग छुआछूत करते हैं ना, इसका अंत।
चलिए क्वेश्चन दोस्तों मैंने आपसे अगला पूछा है, एफएओ एक विशेष एजेंसी है, यूएन की ओर से कार्य करती है, इसका पूर्ण रूप क्या है? फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, सबको पता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन पहला करेक्ट आंसर हो जाएगा। फॉरेन फॉरेन फंड गलत हो जाएगा। उन्नीस सौ बानवे में यूएन यूएनसीईडी में वैश्विक नेताओं के द्वारा इनमें से किस एजेंडा पर हस्ताक्षर किए गए थे जो वैश्विक सतत विकास को प्राप्त करने से संबंधित हैं? बेटा किस एजेंडे पर हस्ताक्षर हुए थे, एजेंडा का नाम क्या था? एजेंडा का नाम दोस्तों क्या था? एजेंडा तेईस था, बत्तीस था, सत्ताईस था, इक्कीस था। एजेंडा दोस्तों इक्कीस था। ये वो एजेंडा है उन्नीस सौ बानवे में यूएनसीईडी में वैश्विक नेताओं के द्वारा इनमें से किस एजेंडे पर हस्ताक्षर जो वैश्विक सत्ता, हाँ, यूनाइटेड नेशन के द्वारा जो डेवलपमेंट गोल्स थे उनको पाने के लिए हस्ताक्षर हुए थे एजेंडा इक्कीस पर। इसमें बहुत सी बातें लिखी हैं सर, कौन कौन सी बातें? वायु प्रदूषण में कमी, योजना क्षेत्र संगठन का सामना करना, वनों की कटाई को कम कर देना, मरुस्थलीकरण या सूखा जो है उसको बराबर खत्म कर देना, जैव विविधता का संरक्षण करना, खतरनाक और रेडियोधर्मी जो कचरे होते हैं उनको नष्ट कर देना, प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाना, पर्यावरण को संरक्षित करना, इकोसिस्टम को मजबूत करना, जैव विविधता पावरफुल बनाना, ये सब कुछ इसके अंदर है। इनमें से कौन सा आईपीबी आईपीबीईएस का फुल फॉर्म बन जाता है बेटा? इसका फुल फॉर्म होता है intergovernmental science policy. Intergovernmental intergovernmental science policy. यहाँ पर बेटा इंटरनेशनल पॉलिसी आ गया।
इंटर गवर्नमेंटल, ये इंटरनेशनल इंटर गवर्नमेंटल है, इंटर गवर्नमेंटल, इंटर गवर्नमेंटल, इंटरनेशनल हटा दो। इंटर गवर्नमेंटल साइंस पॉलिसी, यहाँ पर बेटा प्लेटफॉर्म डायरेक्ट है, गलत हो गया, B is the correct answer. Inter governmental science policy हो गया, देखो inter governmental science policy platform on biodiversity and ecosystem services. Sir ji Pachmarhi biosphere reserve इनमें से किस राज्य के अंदर स्थित है? नाम क्या है? Pachmarhi biosphere reserve. आंसर क्या होगा? पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व बेटा कहां पर स्थित है? ये आपके मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व। इनमें से कौन सी ब्रिटिश भारत की राजधानी थी 1773 से लेकर 1911 तक, और 1911 के बाद इसको स्थानांतरित करके दिल्ली बना दिया गया था। इससे पहली राजधानी का नाम बेटा आपकी कलकत्ता थी। एक दिन बेटा इलाहाबाद भी रही है। खैर, प्रसिद्ध बाघा बॉर्डर कहां पर स्थित है? एक बाघा बॉर्डर है और बाघा बॉर्डर बहुत सारी मूवियों में तस्करी के लिए दिखाया जाता है। बताओ कहां पर है बाघा बॉर्डर? बाघा बॉर्डर जयपुर में है, कश्मीर में है, अहमदाबाद में है, या फिर आपके अमृतसर के अंदर स्थित है। अब बाघा बॉर्डर दोस्तों आपके अमृतसर पंजाब। नेक्स्ट, किस संगठन ने पीपीई पहन पहनने वालों की मदद के लिए सुमेरु पैक नामक उपकरण विकसित कर दिया है? तो बेटा आंसर क्या होगा? सबसे बड़ी बात पीपी का पीपीपी का मतलब क्या होता है? पब्लिक पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। इसका मतलब इसका मतलब होता है कोविड नाइनटीन में जो लोग अपने ऊपर पहने रहते थे, जैसे जो लोग उसमें पहनते हैं ना रेन कोट टाइप का, ऐसा होता है ये। तो सुमेरु पैक नामक उपकरण विकसित किया है, ये किया था बेटा आपके डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने। इनमें से कौन India the future is now पुस्तक के संपादक थे? शशि थरूर के द्वारा इस पुस्तक को बेटा लिखी गया, लिखा गया था शशि थरूर के द्वारा। इन्होंने ही पुस्तक लिखी है Ambedkar a life, the struggle for India soul, the battle of belonging, India the future is now, 2013 में लिखी गई पुस्तक है। ये नॉर्मल व्यक्ति नहीं है, ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने दोस्तों जो 2009 में, 2011 में, 2019 में लोकसभा के मेंबर रहे हैं और जीते भी हैं। कहां से? तिरुवनंतपुरम, और कांग्रेस से संबंधित है। इनको बेटा PETA person of the year चुना गया था जानवरों के लिए 2013 में। साहित्य अकादमी अवार्ड इनकी पुस्तकों के लिए इनको मिला था 2019 में। इनको भारत में दोस्तों प्रवासी भारतीय सम्मान 2001 में मिला। अगला, फ्रांस और स्पेन जैसे देशों ने अपने नागरिक पुरस्कार भी दिए। शरिया कानून किस समुदाय से संबंधित है? ये बेटा शरिया जो कानून है ये आपके मुस्लिम समुदाय से रिलेटेड है और न्यूज में हमेशा रहता है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए सरकारी नौकरियों और उच्च शिक्षा में 10% आरक्षण लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन चुका था, वो बेटा आपका गुजरात बना था।
अगला है कौन सा बात, और याद रखना NTPC में जो बच्चे ईडब्ल्यूएस लगा रहे हो उनकी वैकेंसीज कम है, ध्यान रखना ना, बाद में कह दो वैकेंसीज नहीं थी सर हमने तो ईडब्ल्यूएस लगा दिया, ध्यान रखना बिना पे, पेपर भी नहीं दे पाओगे। एक चीज और कॉमन याद रखना NTPC के पेपर में, NTPC का जो पेपर होगा अगर आपने जोन वाइज डाला होगा कि जोन ऐसा भरो कि बहुत सारी वैकेंसीज हो, तो एक बात याद रखना बेटा, सबसे ज्यादा कंपटीशन भी वहीं होगा, नॉर्मल नंबर पर पास नहीं होगे ना, ये चक्कर में वैकेंसी जहां ज्यादा है वहीं से डालेंगे, ध्यान रखना इन चीजों का, बाकी मर्जी तो है ही आपकी। कौन सा भारत के <clears throat> द्वितीय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का स्मारक है बेटा? वो है आपके विजय घाट। बहुत से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट व्यक्ति भारत के अंदर स्थित हैं। राजघाट महात्मा गांधी का है, शांतिवन जवाहरलाल नेहरू का है, शक्ति स्थल इंदिरा गांधी जी का है, अभय घाट मोरारजी देसाई का है, वीर भूमि राजीव गांधी की है, सदैव अटल अटल बिहारी वाजपेयी जी की है, चेत्रा भूमि बी आर अंबेडकर की है। ऐसे काफी हैं। पुरातात्विक पुरातात्विक विद वीपी लाल ने मेरठ जिले के हस्तिनापुर में खुदाई करवाई थी। कब करवाई थी? उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हस्तिनापुर में। आनंदपुर साहिब प्रस्ताव कब पारित कर दिया गया था? 1973 में किया गया था। बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था बेटा 1526 में और दिल्ली सल्तनत को समाप्त करके मुगल साम्राज्य की स्थापना कर दी थी। असहयोग और खिलाफत आंदोलन शुरू हुए थे, कब शुरू हुए थे असहयोग और खिलाफत आंदोलन? कुछ में सोलह का आंसर उन्नीस सौ बेटा बीस में। किसमें किसने किसमें डार्क बाउंड्री वाले सेल को एक्टिव सेल कहा जाता है? ये बेटा आपका कहा जाता है किसमें? एम एस डॉस में, एम एस वर्ल्ड में, एम एस एक्सेल में या फिर पावर पॉइंट में? किसमें डार्क बाउंड्री वाले सेल को एक्टिव सेल कहा जाता है? ये बेटा एक्सेल में कहा जाता है क्योंकि वही काम करता है ना। ओएनजीसी इनमें से किस क्षेत्र के अंतर्गत आ जाता है? ऑयल नेचुरल गैस कॉर्पोरेशन, कृषि, शिक्षा, स्वास्थ्य, ऊर्जा। ऑयल नेचुरल गैस कॉर्पोरेशन ऊर्जा में दोस्तों आ जाता है, ऊर्जा क्षेत्र के अंदर। ये वही ओएनजीसी है जो पैदा हुआ था इलेवेंथ ऑफ अगस्त को 1956 को। ये वही ओएनजीसी है जिसका मुख्यालय बेटा बनता है दिल्ली में। ये वही है जिसके सीएमडी का नाम होता है अरुण कुमार, जिसके सीएमडी का नाम बेटा हो जाता है अरुण कुमार सिंह। क्या हो जाता है? अमर अरुण कुमार सिंह। ये वही बेटा कंपनी है जिसके महा जो जिसको महारत्न का दर्जा 2010 में मिला था।
प्रदान की गई सेवाओं के एवज में सेवानिवृत्ति के समय नियोक्ता के द्वारा कर्मचारी को दी जाने वाली राशि को क्या कहा जाता है? उपदान कहा जाता है। बहुत सारे लोग पेंशन मारेंगे जो प्रॉपर तरीके से गलत होगा, ये वो है प्रदान की गई सेवाओं के एवज में सेवानिवृत्ति के समय नियोक्ता द्वारा कर्मचारी को दी जाने वाली राशि। मतलब आप एयरफोर्स में ये होता है, आप एयरफोर्स में जाते हो, आपकी प्रॉपर तरीके से ट्रेनिंग चलती है, ट्रेनिंग करके आए, पूरी नौकरी कर ली, नौकरी करने के बाद में सबसे पहले आपको इकट्ठा पैसा दे दिया जाता है, जो भी बीस पच्चीस लाख रुपए मिले, और उसके बाद भी आपको पेंशन मिलती रहती है। जो ही तो ये नहीं पूछा है उन्होंने, ये पूछा है समझो ध्यान से, समय नियोक्ता द्वारा कर्मचारी को दी जाने वाली राशि को क्या कहा जाता है, ना कि पेंशन। अगर ऐसा क्वेश्चन होता तो खुद ही कहते थे, इसलिए पेंशन ना हो के बेटा आंसर होगा आपका उपदान कहा जाता है। प्रथम लोकसभा चुनाव कब आयोजित किए गए थे? बेटा उन्नीस सौ इक्यावन बावन में किए गए थे। कैश मेमोरी स्थित होती है बेटा सीपीयू में, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में। भू आकृतियों और उनकी उत्पत्ति के अध्ययन को कहा जाता है क्या? बेटा उनको कहा जाता है जल विज्ञान, जलवायु विज्ञान, मृदा भूगोल, भू आकृति विज्ञान। तो याद रखना उनको कहा जाता है जियोमॉर्फोलॉजी। महासागरों के सतही जल का औसत तापमान होता है कितना? 27 डिग्री सेल्सियस, 20 डिग्री, 32 डिग्री या फिर आपका 17 डिग्री। तो याद रखना 17 डिग्री होता है महासागरों के जलीय सतही जल का औसत तापमान अप्रोक्स। इनमें से कौन गूगल के संस्थापकों में से एक है? बेटा गूगल के संस्थापकों में से लेरी पेज एक नाम था, एक नाम था आपका सरगई, उन्नीस सौ अट्ठानवे में स्थापित हुए थे। लेरी पेज, लेरी पेज एकमात्र ऑप्शन मिल रहा है हम लोगों को, लेरी पेज। अगर मैं ऑप्शन की बात करूं दोस्तों, जेरी यांग ने किसकी स्थापना की थी? बेटा जेरी यांग ने स्थापना की थी याहू की, मार्क जुकरबर्ग फेसबुक और जॉन जॉन कैम ने स्थापना की थी व्हाट्सएप की। अगला क्वेश्चन है, कार्गो सेवा क्षेत्र की गतिविधियों का एक हिस्सा है चतुर्थ, तृतीय, प्राथमिक या फिर परिवहन। दिमाग लगाना, से, कार्गो सेवा सेवा क्षेत्र की गतिविधियों का कौन सा बेटा हिस्सा बन जाता है? तो याद रखना इकोनॉमी के कितने सेक्टर होते हैं बेटा? तीन सेक्टर होते हैं। कौन कौन सा? प्रथम सेक्टर, द्वितीय सेक्टर, तृतीय सेक्टर। टैक्स किस पर देते हो? जब आप सेवाएं लेते हो, होता है भैया आंसर। तो पहला दूसरा गिना नहीं जाता, तो टैक्स वाला तीन नंबर पे आता है। तो पहला होता है जो चीजों को उत्पादन होता है, जब अब आप अपने खेत में आलू का उत्पादन कर रहे हो, सरकार कहती है कि टैक्स दो कितना उत्पादन हुआ है, नहीं कहती ना, तो वो प्रथम प्रथम क्षेत्र है। दूसरा होता है पैकेजिंग, आपने आप उसको कहीं पर ले गए, आपने बोरों में भरना चालू कर दिया, बोरों में भर भर के लगाना चालू कर दिया, टैक्स मांगती है सरकार? नहीं मांगती है। जब आप बोरों को बेचने के लिए जाते हो या आप खरीदने के लिए जाते हो या कुछ भी ऐसा करते हो, सेवाएं प्रदान करते हो, वैसे ही जिसको देते हो उससे पैसा लेते हो, तो वहां पर दोस्तों काम चालू हो जाता है विथ जीएसटी के। ये आपको याद रखना है। तृतीय क्षेत्र में दोस्तों सर्विस सेक्टर आता है। ये हो गए आपके 25 के 25, ये भी क्वेश्चन, पूरा सेशन आपको बेटा कवर हो गया।
लगभग 105-10 क्वेश्चन आपने मेरे साथ आज इस क्लास में कवर किए हैं, जो आपके किसी भी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद वाला जो सेशन है <clears throat> शाम के 5 बजे वाला, जब आप मेरे साथ वो क्लास कवर करोगे तब आप मेरे साथ वहां पर Current Affairs के क्वेश्चंस वहां पर कवर कर लोगे, नो डाउट नो इशू। तो अब दोबारा मत कहना सर हमारी करंट अफेयर छूट गई है। जो मैं इरेगुलर था तो वो 2-3 दिन की जो करंट अफेयर छूट गई थी वो करंट अफेयर मैंने आज आपको कवर करा दिया, साथ में स्पेशल सेशन भी कवर करा दिया, साथ में तांडव सीरीज के भी क्वेश्चन मैंने आपको दे दिए हैं, और घर के लिए भी मैंने क्वेश्चन नंबर 81 आपको दे दिया है, जिसका आंसर आप मुझे ऑफलाइन कमेंट करके बताओगे, जो भी आपके दिए गए क्वेश्चन का आंसर होगा। ठीक है भैया, चलिए साथियों, फिलहाल मैं आज के सेशन को मैं यहीं पर समाप्त करना चाहूंगा और मिलूंगा आपके सामने ऑन टाइम पर फिर से शाम को 5 पीएम पर आपकी अपनी स्टैटिक जीके की क्लास में। किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत परेशानी अगर हुई हो तो मुझे ऑफलाइन कमेंट करके बता सकते हो। ये पीडीएफ आपको जरूर मिल जाएगी, क्योंकि ये पीडीएफ ही बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पीडीएफ आपको जरूर जरूर और जरूर मिल जाएगी। ठीक है भैया, बाकी फिलहाल में मेरे हिसाब से कोई दिक्कत है नहीं, फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप मुझे बता सकते हो कि सर हमें ये दिक्कत है, ये फलाना फलाना जो भी है। और NTPC में अंडर ग्रेजुएट लेवल के लिए लास्ट डेट 27 तारीख को है, तो आराम से फॉर्म भरो, ठीक है, और थोड़ा जल्दी ही भर लेना, लेट ज़्यादा मत कीजिएगा फॉर्म। चलिए सेशन को समाप्त करते हैं, मिलते हैं ऑन टाइम पर दोस्तों फिर से शाम को 5 पीएम पर। तब तक के लिए आप सभी को तहे दिल से जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much guys, thank you so much. आज कमेंट एक भी नहीं पढ़ी यार मैंने।